Ankit Sharma के पूरे शरीर पर चोट के निशान मिले हैं, लेकिन अधिकतर निशान उनकी पीठ और रीढ़ की हड्डी में पाए गए हैं। आपको बता दें कि अंकित 25 फरवरी से लापता थे। वो उत्तर पूर्वी Delhi में अपने परिवार के साथ रहते थे। हिंसा के दौरान चाकू मारने और बेरहमी से पिटाई करने के बाद उनकी हत्या कर दी गई। Ankit Sharma का शव 26 फरवरी को चांदबाग में एक नाले से बरामद किया गया। परिवार के मुताबिक वो दफ्तर से आकर बाहर लोगों को समझाने गए थे, तभी ताहिर हुसैन के घर के बाहर भीड़ ने उन्हें पकड़कर पीटा, चाकुओं से हमला किया गया और ताहिर हुसैन के घर अंदर ले जाकर उन पर हमला हुआ। अब तक इस मामले में सलमान नाम के एक व्यक्ति की गिरफ्तारी हुई है। Ankit Sharma की हत्या का आरोप आम आदमी पार्टी से निष्कासित पार्षद ताहिर हुसैन पर लगा है और उन्हें इस मामले में गिरफ्तार भी किया गया है। ईडी ने ताहिर हुसैन के खिलाफ मनी लॉन्ड्रिंग, हत्या, आगजनी और हिंसा फैलाने का मामला दर्ज किया है। आपको बता दें कि मीडिया के एक धड़े ने अंकित के शरीर पर चाकू से 400 बार गोदे जाने की खबरें प्रकाशित और प्रसारित की थी। और अब अगली खबर, राजस्थान के अलवर के किशोर न्याय बोर्ड ने Pahlu khan Mob Lynching मामले में शुक्रवार को दो किशोरों को 3 साल तक किशोर सुधार गृह में रखने की सजा सुनाई है। साल 2017 के इस मामले में पहली बार ये सजा सुनाई गई है। मामले से जुड़े अधिकारी राम किशोर ने कहा कि बोर्ड ने दोनों को 3-3 साल के लिए किशोर सुधार गृह जयपुर भेजने की सजा सुनाई है। ये दोनों 18 से 21 वर्ष आयु वर्ग के हैं। बोर्ड के सूत्रों ने कहा कि जब अपराध हुआ उस समय वो नाबालिग थे, अब उनकी उम्र 18 से 21 साल के बीच है, इसलिए उन्हें किशोर सुधार गृह भेजने की सजा सुनाई गई है। आपको बता दें कि अलवर के किशोर न्याय बोर्ड ने साल 2017 में Pahlu khan की भीड़ द्वारा पीट पीट कर हत्या करने के मामले में दोनों नाबालिगों को बीते 7 मार्च को दोषी करार दिया था। पुलिस के मुताबिक दोनों नाबालिग 2017 में 55 वर्षीय पशुपालक Pahlu khan की पिटाई करने वाली भीड़ में शामिल थे। पिछले साल अगस्त में अलवर की निचली अदालत ने मामले के 6 आरोपियों को बरी कर दिया था और इस प्रकार मामले में ये पहली दोष सिद्धि है। हालांकि राजस्थान की अदालत ने अपने फैसले में इस बात पर आश्चर्य जताया था कि जिन वीडियो और तस्वीरों के आधार पर आरोपियों की पहचान की गई थी उन्हें अदालत में पेश ही नहीं किया गया। आपको बता दें कि इस मामले में बहरोड पुलिस थाने में 7 FIR दर्ज की गई थी, जिनमें एक FIR Khan की कथित हत्या और 6 गोवंश के अवैध परिवहन से जुड़ी थी। और अब बुलेटिन की आखिरी खबर, Uttar Pradesh की राजधानी लखनऊ में दंगों के आरोपियों के विवादित होर्डिंग लगवाने वाली Uttar Pradesh सरकार अब जुलूसों, विरोध प्रदर्शन कार्यक्रमों में निजी और सार्वजनिक संपत्ति के नुकसान की भरपाई के लिए अध्यादेश लेकर आई है। मंत्रिमंडल ने इस संबंध में शुक्रवार को Uttar Pradesh recovery of damage to public and private property अध्यादेश 2020 के प्रस्ताव को मंजूरी दी। राज्य सरकार ने कथित दंगाइयों के पोस्टर राजधानी लखनऊ में जगह जगह लगाए जाने को एक पुराने आदेश के अनुरूप करार दिया और कहा कि इससे पहले किसी भी सरकार ने इस शासनादेश के तहत कार्रवाई नहीं की। राज्य के वित्त मंत्री सुरेश कुमार खन्ना ने बताया कि मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ की अध्यक्षता में हुई मंत्रिमंडल की बैठक में Uttar Pradesh recovery of damage to public and private property अध्यादेश 2020 का प्रस्ताव लाया गया, जिसे सर्वसम्मति से पारित किया गया।
गौरतलब है कि लखनऊ जिला प्रशासन ने संशोधित नागरिकता कानून के खिलाफ पिछले साल 19 दिसंबर को राजधानी में उग्र प्रदर्शन के मामले में 57 लोगों की तस्वीर और निजी जानकारी वाले होर्डिंग जगह जगह लगवाए हैं। उनमें से कई को सबूतों के अभाव में जमानत मिल चुकी है। बता दें कि बीते 9 मार्च को इलाहाबाद हाईकोर्ट ने इस मामले को स्वतः संज्ञान लेकर इसे निजता का हनन करार देते हुए सरकार को 16 मार्च तक होर्डिंग हटाने के आदेश दिए थे। राज्य सरकार ने इस आदेश को सुप्रीम कोर्ट में चुनौती दी है। हाईकोर्ट ने भी सरकार से पूछा कि आखिर किस कानून के तहत उसने वे होर्डिंग लगवाए हैं। अदालत ने मामले को बड़ी पीठ के पास भेजा है। मामले की सुनवाई अगले हफ्ते होगी। आज बुलेटिन में सिर्फ इतना ही। देश दुनिया की तमाम खबरों के लिए आप The Wire की हिंदी, अंग्रेजी, उर्दू और मराठी वेबसाइट से जुड़े रहें। तब तक के लिए शुक्रिया, नमस्कार।
The Wire के और वीडियोस देखने के लिए सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करें। स्वतंत्र पत्रकारिता की आर्थिक मदद करने के लिए डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक पर जाएं और अपनी राशि चुनें।